सभी साथियों को मेरा नमस्कार। आई होप आप सभी लोग बेहतरीन होंगे और बेहतरीन तरीके से अपनी प्रिपरेशन कर रहे होंगे। आज के इस वीडियो में हम 2023 में जो इंग्लिश क्वेश्चन पेपर हुआ है 316 जेड बी, उसमें आपका सेक्शन बी यानी कि राइटिंग सेक्शन में आपसे एक लेटर पूछा है और लेटर है आपका एडिटर के लिए। तो मैं आपको एडिटर का जो लेटर है कुछ ऐसी फिक्स लाइंस आपको बताऊंगा जिन्हें आप एडिटर के लिए सभी लेटर्स में यूज कर सकते हैं। तो देखिए आपका क्वेश्चन क्या है। Write a letter to the editor of a newspaper. समाचार पत्र के संपादक को एक पत्र लिखिए about frequent breakdown of electricity in your locality, आपके क्षेत्र में बार बार विद्युत कटौती के बारे में। अर्थात आपके क्षेत्र में बार बार होने वाली विद्युत कटौती के बारे में समाचार पत्र के संपादक को आपको एक पत्र लिखना है। तो आइए देखते हैं इसका आंसर बहुत आसान शब्दों में। सबसे पहले आपको सेंडरस एड्रेस लिखना है, यानी भेजने वाले का पता। तो मैंने यहाँ लिखा है 72 ए विकास कॉलोनी। आप जो भी चाहें वह तैयार कर सकते हैं। उसके बाद जिस डिस्ट्रिक्ट में आप रहते हैं उसका नाम लिख देंगे। तो मैं आगरा का निवासी हूँ, मैंने लिख दिया है Agra. 72 A Vikas colony Agra. यह आपका भेजने वाले का पता हो गया, यानी कि सेंडरस एड्रेस। उसके बाद आपको डेट मेंशन करना है, तो अगस्त 22 कॉमा 2023, 22 अगस्त 2023। यह हो गया आपका फॉर्मेट। उसके बाद एक लाइन आप छोड़ देंगे। उसके बाद आप लिखेंगे रिसीवर एड्रेस, और यहाँ रिसीवर कौन है आपका, एडिटर। तो सबसे पहले आप लिखेंगे टू, उसके बाद द एडिटर, यानी सेवा में श्रीमान संपादक महोदय। उसके बाद आप देखें तो यहाँ न्यूज़पेपर का आपको नाम नहीं दिया है, तो आप कोई भी लोकल न्यूज़पेपर का नाम लिख देंगे, जैसे मैंने लिख दिया है द अमर उजाला। आपको जो अच्छा लगे वह लिख सकते हैं। उसके बाद यह प्रकाशित भी हमारे आगरा से ही होता है, तो मैंने लिख दिया है आगरा। तो यह एड्रेस आपको ध्यान रखना है, बस न्यूज़पेपर का नाम आपको दिया हो उसी को आप चेंज कर देंगे। ज़्यादातर वह नेशनल डेली आपको देगा, ठीक है, तो नेशनल डेली आप लिख देंगे। उसके बाद साथियों आपको लिखना है सब्जेक्ट, जो क्वेश्चन पेपर में ही आपको देखने को मिल जाएगा। तो मैंने लिखा है inconvenience due to frequent breakdown of electricity, यानी कि बार बार विद्युत कटौती के कारण असुविधा। आप चाहें तो शॉर्ट में इतना ही लिख सकते हैं, फ्रिक्वेंट ब्रेकडाउन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, कोई भी समस्या नहीं है। इतना क्लियर हुआ होगा। आप चाहें तो इसका एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं साथियों। और आगे आपको लिखना है रेस्पेक्टेड सर। और इसके बाद आपको कुछ फिक्स लाइन्स हैं, ये याद रखनी है। Through the columns of your esteemed newspaper, आपके सम्मानित अखबार के कॉलमों के माध्यम से I would like to draw, यहाँ ड्रॉ रह गया है, draw the kind attention of the authorities, यानी कि मैं जो अधिकारी गण हैं उनके ध्यान को आकर्षित करना चाहूँगा। I would like to draw, ध्यान रखेंगे, I would like to draw the kind attention of the concerned authorities to the fact, इस तथ्य की ओर। इतना आपको फिक्स रखना है। उसके बाद आप लिखेंगे that there are frequent breakdowns of electricity in our locality, कि हमारे क्षेत्र में बार बार विद्युत कटौतियाँ हो रही हैं। The residents of this area have brought this fact to the knowledge of electricity department but in vain, यानी कि इस क्षेत्र के निवासी इस तथ्य को पहले ही विद्युत विभाग के संज्ञान में ला चुके हैं, लेकिन इसका कोई भी फायदा नहीं है। बट इन वैन यानी कि सब व्यर्थ है। उसके बाद लिखेंगे the frequent sorry the frequent breakdown causes great inconvenience to the residents of the area. जो बार बार विद्युत कटौती है वह इस क्षेत्र के निवासियों के लिए एक बड़ी असुविधा का कारण है। The board examinations have begun, और जो बोर्ड की परीक्षाएँ हैं वे प्रारंभ हो चुकी हैं। The students feel great trouble, और छात्र बड़ी समस्या महसूस कर रहे हैं। Darkness prevails all around at the night due to breakdown, और जो अंधकार है वह कटौती के कारण रात में चारों तरफ छा जाता है। उसके बाद आपको ये अंतिम लाइन फिर फिक्स रखनी है। I hope, मैं उम्मीद करता हूँ, you will kindly publish my letter in your paper. I hope, मैं उम्मीद करता हूँ, यू विल काइंडली पब्लिश, आप दयालतापूर्वक प्रकाशित करेंगे, माई लेटर, मेरे पत्र को, इन योर पेपर, यानी कि अपने पेपर में। सो that, ताकि the authorities may realise our difficulties, ताकि जो अधिकारी गण हैं वे हमारी समस्याओं को महसूस कर सकें, and take remedial steps in the matter, और इस मामले में उपचारात्मक कदम उठा सकें।
आप चाहें तो इसका एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और उसके बाद आप लिखेंगे थैंक यू या थैंकिंग यू. थैंकिंग यू ज़्यादा बेहतर रहेगा तो थैंकिंग यू और आगे लिख देंगे योर्स सिंसियरली या फिर योर्स फेथफुली या फिर योर्स ट्रूली और नीचे आप लिख देंगे एक्स वाई जेड। तो अच्छे से आप तैयार कर लीजिए, इजी भी है, आने के भी चांसेस रहेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.